तो जैसे कि दोस्तों टोयटा और सुजुकी भारत में लाएगी अपनी कॉमपैक्ट इलेक्ट्रिक कार जल्द हो रही है भारत पे लॉंच तो चलिए जानते हैं कौन सी है ये कार, क्या है फीचर्स, क्या है कीमत तो जैसे कि दोस्तों जपान की दिवगंबर, आटो मोबाइल कमट्री टोयटा और सुजुकी मिलकर भारतिय बाजार के लिए कॉमपैक्ट बैटरी इलेक्ट्रिक कार लॉंच करने की तयारी कर रही है भारतिय बाजार में दोस्तों टोयटा और सुजुकी की मिलाव से इस कार का नाम EQ रखा जाएगा माना जा रहे कि दोस्तो इस कार का प्रफॉर्मन्स अन्य इलेक्ट्रिक कारों से काफी दमदात होने वाला है और ये माइलेज के भी मामले में काफी सारी इलेक्ट्रिक कारों को पीछे छोडने वाली है दोस्तो आप सभी अफॉर्डेबल प्राइसर जिसमें आप एक अपनी इलेक्ट्रोनिक कार को ले सकते है दोस्तो पावर की बात करें तो इस मेनी इलेक्ट्रिक कार के अंदर आपको 40 किलो वाट की इलेक्ट्रोनिक मोटर देखने को मिलती है जो की आपको 53 बीएसप की पावर और 120 एनम का पीक अप टॉक जनरेट करती है साथी साथ इसके अंदर आपको 15.9 के वाट की बैट्री पैक का इस्तमाल किया है ये इलेक्ट्रिक काल फुल चार्ज होने पे 130 से लेकर 150 किलो मिटर तक की रींच के साथ दौर सकती है इस टेंडर चार्जर से अगर आप इसको चार्ज करती है तो ये करीबन 5 घंटे से लेकर 45 मिनट तक का सफर पूरी चार्ज करने पे लेती है फास चार्जिंग की सुविदा भी दोस्तो इस कार के अंदर आपको देखने को मिलती है पताना चांगा फास चार्जिंग से अगर आप इस कार को चार्ज करेगे तो केवल 55 मिनट में ये कार फूल चार्ज हो जाती है तो दोस्तो ये तो काफी अच्छी बात है कि टॉयटर अपनी नई एक और छोटी मीनी इलेक्ट्रिक कार को हम सभी के लिए भारत में लॉंच करने वाली है जिसका नाम EQ रखा गया है और भारती बजार में दोस्तो इसके स्टार्टिंग एबद 3.20 लैक रुपीज से होने वाली है बारती ग्राकों को देखते विए दोस्तो ये कार सबसे सस्ती भी कहा इसे जा सकता है क्योंकि इस कार के अंदर आपको सारी एडवांस फीचर्स देखने को मिलते है और ये कार आपके लिए एक बैस्ट ऑप्शन बन सकता है अगर आप इस कार की अधिक जानकारी चाहते हैं तो फटा फट कमेंट बॉक्स में जाईए अपना नाम और सिटी का नाम लिखे हमें कमेंट करिए ताकि मैं आप सभी को और डिटेल दे पाऊं वीडियो पसेंद दो दोस्तों बिना लाइक करें बेलकुल मत जाएगा मिलेगा हम आपसे नेक्स वीडियो में धन्यवाद